नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel SSC solutions with Anuj. जैसा कि आप सभी जानते हैं, आज था थर्ड जुलाई और पहली शिफ्ट का पेपर हो चुका है। देखो, सबसे पहला क्या क्वेश्चन पूछा गया था हमसे? सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया था, जो यक्षगान है वो लोक नृत्य है, किस भारतीय राज्य से संबंधित है? अगर हम बात करें यक्षगान की, तो यक्षगान जो है वो हमारा कर्नाटक राज्य से संबंधित है। इसका शाब्दिक अर्थ होता है यक्ष का गीत। यह कर्नाटका के उडुपी जिले में विकसित हुआ था। इसकी उत्पत्ति दसवीं और सोलहवीं शताब्दी के बीच मानी जाती है। यह एक मंदिर कला रूप है जिसमें पौराणिक कहानियों, रामायण, महाभारत, भागवत और अन्य हिंदू महाकाव्यों को दर्शाया गया है। यह वैष्णव भक्ति आंदोलन से काफ़ी प्रभावित है। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं, ये जो यक्षगान है बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, ज़्यादातर पेपर्स में पूछा जाता है, तो इसलिए इसको याद रखिएगा। आने वाली शिफ्टों में यक्षगान जो है वो आपका कर्नाटका से संबंध रखता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि गदर पार्टी की स्थापना कब और कहाँ हुई थी। अगर हम बात करें गदर पार्टी की, तो उसकी स्थापना 1913 में हुई थी और कहाँ पे हुई थी? यूके में हुई थी। गदर पार्टी एक अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक आंदोलन था जिसमें भारत में ब्रिटिश शासन को उखाड़ फेंकने के लिए प्रवासी भारतीय शामिल थे। आधिकारिक स्थापना को 15 जुलाई 1913 को संयुक्त राज्य अमेरिका के एस्टोरिया ओरेगन में एक बैठक के लिए दिनांकित किया गया था। और गदर पार्टी के संस्थापक थे आपके लाला हरदयाल, संत बाबा वसाका सिंह दाहेदार और बाबा ज्वाला सिंह और संतोख सिंह और सोहन सिंह भाकना थे। इसमें से लाला हरदयाल और सोहन सिंह भाकना ज़्यादातर पूछे जाते हैं। अगर हम बात करें गदर पार्टी को शुरू में पैसिफिक कोस्ट हिंदुस्तान एसोसिएशन के नाम से जाना जाता था। उसके बाद अगला क्वेश्चन आता है, नवरोज उत्सव किसके साथ जुड़ा हुआ है? अगर हम बात करें नवरोज उत्सव की, तो वो हमारा पारसी के नववर्ष के साथ जुड़ा हुआ है। पारसी नववर्ष, जिसे नवरोज के रूप में भी जाना जाता है, ईरानी कैलेंडर की शुरुआत को चिन्हित करने के लिए मनाया जाता है। यह परंपरा लगभग तीस हजार वर्ष पहले शुरू हुई थी और दुनिया भर के पारसी समुदाय द्वारा देखी जाती है। दिन को फारसी राजा जमशेद के बाद जमशेद ए न्यूरोज के नाम से भी जाना जाता है, जिन्होंने पारसी कैलेंडर पेश किया था। बलबन पहले व्यक्ति थे जिन्होंने नौरोज के प्रसिद्ध पारसी महोत्सव की शुरुआत की थी। तो किसने की थी शुरुआत? शुरुआत की थी हमारे किसने? बलबन ने। ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन आता है, भारत में किस राज्य की जनसंख्या सबसे कम है? तो सभी को पता है सिक्किम की जनसंख्या सबसे कम है। और सबसे ज़्यादा जनसंख्या किसकी है? देखो 2011 की जनगणना के अनुसार सिक्किम भारत में सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य है। उत्तर प्रदेश जो है वो भारत में सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य है और इसकी जनसंख्या ब्राज़ील की जनसंख्या से अधिक है। 2011 की जनगणना के आधार पर प्रमुख बिंदु निम्नलिखित हैं। अगर हम बात करें 2011 की जनगणना के, तो सबसे पहले सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? बिहार। सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य है अरुणाचल प्रदेश। सर्वाधिक जनसंख्या किसकी है सबसे ज़्यादा? उत्तर प्रदेश की, और सबसे कम है हमारी सिक्किम की। अगर लिंगानुपात की बात करें तो केरल सबसे ज़्यादा है और सबसे कम हरियाणा है। अगर सर्वाधिक साक्षरता दर की बात करें तो वो केरल में है और सबसे कम बिहार में है। अगर ओवरऑल लिटरेसी रेट की बात करें तो चौहत्तर पॉइंट चार है, जिसमें जो मेल है, मेल का कितना है, मेल का है हमारा बयासी पॉइंट कुछ है और फीमेल का कितना आ जाएगा, फीमेल का आ जाएगा बासठ पॉइंट कुछ, ठीक है, इसका चौरासी और इसका बासठ पॉइंट समथिंग है। उसके बाद अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है? जैसे हमने बताया था आंध्र प्रदेश, पी से प्रदेश, पी से पुड़ी, तो कुचिपुड़ी जो है वो आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। कुचिपुड़ी नृत्य की उत्पत्ति आधुनिक आंध्र प्रदेश के कृष्णा जिले के कुचिपुड़ी गांव में हुई थी। इसकी परिकल्पना सत्रहवीं शताब्दी में वैष्णव कवि सितेंद्र योगी ने की थी। इसकी शुरुआत भगवान गणेश के आह्वान से हुई थी, जिसे के बाद गैर कथात्मक नाच, नृत्य, कथा नाच और इसकी शुरुआत हुई थी। अगर हम बात करें आंध्र प्रदेश के प्रमुख जो नृत्य हैं, कुचिपुड़ी, विलिसिनी नाट्यम, आंध्र नाट्यम, बालांकम, वीरनाट्यम, दप्पू, टपेला, गुल्लू, लंबाड़ी, धीमसा, कोलुअट्टम और बूटा बोनुल। अगर हम बात करें क्लासिकल डांसेस के बारे में तो टोटल हमारे कितने क्लासिकल डांस हैं? आठ हैं। सबसे पहले आता है हमारा भारतनाट्यम। सबसे पहले क्या आता है? सबसे पहले आता है भारतनाट्यम। अगर एन से नाट्यम है तो एन से नाडु हो जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा तमिलनाडु। भारतनाट्यम तमिलनाडु। एक होता है कुचिपुड़ी, कुचिपुड़ी पी से पुड़ी आ जाएगा और पी से प्रदेश आ जाएगा, कुचिपुड़ी हो जाएगा आंध्रा प्रदेश का, ठीक है। उसके बाद आ जाता है उड़ीसी। उड़ीसी कहाँ का है? उड़ीसी है आपका उड़ीसा का, ये तो ना भी याद रखें काम चल जाएगा। उसके बाद है मणिपुरी। मणिपुरी कहाँ का होगा? मणिपुरी होगा हमारा मणिपुर का, ठीक है। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट होता है सत्रिय। सत्रिय कहाँ का होता है? सत्रिय होता है हमारा आसाम का। और जो एक चीज़ याद रखनी है कि सत्रिय को जो है वो 2000 में, सन 2000 में इसको क्लासिकल डांस में शामिल किया गया था संगीत नाटक अकेडमी के द्वारा, ठीक है। उसके बाद ये हो चुके, एक आता है हमारा कथकली के के, तो कथकली हो जाएगा केरला का, ठीक है। और एक केरला का महत्वपूर्ण हो जाता है मोहिनीअट्टम। कौन सा हो जाता है? मोहिनीअट्टम, ये भी हमारा केरला का महत्वपूर्ण हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया था 2011 की जनगणना के अनुसार जो भारत की साक्षरता की परिभाषा के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो सही हो जाएगा आपका जो सात वर्ष से या उससे अधिक आयु का बच्चा है जो किसी भी भाषा में पढ़ लिख या समझ सकता है वह साक्षर है, वह लिटरेट है। 2011 की जनगणना के अनुसार सात वर्ष या उससे अधिक आयु का व्यक्ति जो किसी भी भाषा में समझ सकता है, उसको पढ़ सकता है, लिख सकता है, वो साक्षर माना जाता है। एक व्यक्ति जो केवल पढ़ सकता है लेकिन लिख नहीं सकता वह साक्षर नहीं है। उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले के जनगणना में पाँच साल से कम उम्र के बच्चों को आवश्यक रूप से निरक्षर माना जाता था। उसके बाद अगला क्वेश्चन था कि राष्ट्रमंडल खेलों में कुश्ती में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? वो थी गीता फोगाट। गीता फोगाट एक फ्री स्टाइल पहलवान है जिन्होंने 2010 में राष्ट्रमंडल खेलों में कुश्ती में भारत का पहला स्वर्ण पदक जीता था। वह ओलंपिक ग्रीष्मकालीन खेलों के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय महिला भी बनी है। ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली महिला कर्णम मल्लेश्वरी थी, जिन्होंने भारोत्तोलन में महिलाओं के 69 किलोग्राम वर्ग में पदक हासिल किया था।
उसके बाद अगर हम बात करें साक्षी मलिक की, तो 23 साल की साक्षी मलिक कुश्ती में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला थी, किसी भी ओलंपिक खेल में जीतने वाली चौथी थी। आज़ादी के बाद भारत के लिए पहला ओलंपिक पदल, पदक जो है 1948 लंदन ओलंपिक में पुरुष फील्ड हॉकी टीम ने जीता था। के डी जाधव ने आज़ादी के बाद भारत के लिए पहला व्यक्तिगत ओलंपिक पदक जीता। उन्नीस सौ बावन के हेलसिंकी ओलंपिक में उन्होंने कुश्ती 125 पौंड उसमें जीता था। उसके बाद आता है 1976। अगर हम बात करें 1976 में बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था और उसमें भाग चार में कितने मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे? दस जोड़े गए थे। ये भी हमने कल शाम की वीडियो में देखा था कि मूल संविधान में मौलिक कर्तव्यों की कोई सूची नहीं थी। उन्नीस सौ छिहत्तर में जो बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ उसमें दस मौलिक कर्तव्यों की सूची को जोड़ा गया था और छियासी में संविधान संशोधन में दो हज़ार दो में हुआ था, उसके द्वारा एक नया मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया। अब भारतीय संविधान में टोटल ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं। बैडमिंटन कितने सेट का होता है? तो सभी एकल और युगल मैच में तीन गेम होते हैं। हर गेम में सबसे पहले 21 अंक हासिल करने के लिए खिलाड़ी को विजेता माना जाएगा। अगर कोई खिलाड़ी लगातार दो गेम जीत जाता है तो वह मैच का भी विजेता होगा और तीसरी गेम नहीं होती है। उसके बाद अगर हम बात करें पुरानी जलोढ़ मिट्टी को डैश के रूप में जाना जाता है तो बांगर के रूप में जाना जाता है। तो नई और पुरानी दो होती हैं, पुरानी जलोढ़ मिट्टी बांगर और नई जलोढ़ मिट्टी आपकी खादर होती है। पुरानी जलोढ़ मिट्टी को बांगर के रूप में जाना जाता है और यह कंकड़ चूने की गांठ से बनी होती है और खादर नए जलोढ़ से बना होता है और नदी के किनारे बाढ़ के मैदानों का निर्माण करता है। उसके बाद है प्रथम भारतीय महिला खिलाड़ी जिसने कलम क्या था ये कॉमनवेल्थ गेम्स में मेडल जीता। इसमें यहाँ पे रूपी एक बच्चे ने बताया था कि ये ऐसा कुछ ऑप्शन था, तो ये देख लीजिएगा ऑप्शन के हिसाब से ये हम बता चुके हैं। कुचिपुड़ी आपका आंध्र प्रदेश का है, टोटल आठ होते हैं, ये हम अच्छे से बता चुके हैं।